हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपको आपकी फर्स्ट ऑफ ऑल आर्ट की बुक के बारे में बताएंगे। बुक का नेम है the aesthetics art for class sixth. इस बुक में बच्चे आपको काफ़ी सारे ऐसे मेथड्स दिए गए हैं जो आपको आपकी ड्राइंग को इम्प्रूव करने के लिए हेल्प करेंगे। सी स्टूडेंट्स, ये आप फुल कंटेंट्स देख सकते हो। Landscape, nature study, elements of art, इससे आपको जो है आपको ड्राइंग इम्प्रूव करने के लिए हेल्प मिलेगी। सो स्टूडेंट्स, जिसने भी अभी तक बुक्स परचेज़ नहीं की हैं वो जल्दी से द एस्थेटिक्स आर्ट बुक जो है परचेज़ कर लो। उसके बाद ही हम आपको आपका फुल वर्क जो है उसके मेथड्स के बारे में बताएंगे। Today I will do lesson number one. आज हम आपको Elements of Art के बारे में बताएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, यहाँ पे कौन सा पॉइंट है? लाइन। लाइन क्या होती है स्टूडेंट्स? टू पॉइंट्स के बीच का पोर्शन। सी स्टूडेंट्स, जैसे हम यहाँ पे टू पॉइंट्स बना रहे हैं तो इनके जो बीच का ये पोर्शन है इसको हम लाइन का नेम दे सकते हैं। इसको क्या कहा जाता है? लाइन। फर्स्ट ऑफ है ये मेन टाइप्स हैं लाइंस की। फर्स्ट है मैकेनिकल लाइन या vertical line. Mechanical line student होती है जिसमें आप ये किसी भी इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हो, जैसे स्केल का यूज़ कर रहे हो आप लाइन ड्रॉ करने के लिए, तो इसको मैकेनिकल लाइन कहा जाएगा। सेकंड पर है स्पॉन्टेनियस लाइन। इस लाइन में स्टूडेंट्स आप ओनली फ्री हैंड ड्राइंग ही यूज़ करोगे, इसमें आप एनी इंस्ट्रूमेंट नहीं यूज़ कर सकते। तो इसके बारे में आपको जो है नेक्स्ट जो आपके लेसन्स हैं उनमें आपको इनके बारे में और अच्छे से पता चलेगा। थर्ड पर है different types of lines. First पर है thin line, dotted line, dashed line, wavy line, zigzag line and diagonal line. ये स्टूडेंट्स मेन लाइंस की टाइप्स हैं जो आपको ड्राइंग करने में हेल्प करेंगी। सेकंड नंबर पर है स्टूडेंट्स फॉर्म। फॉर्म क्या होती है? ऑब्जेक्ट की जो ओवरऑल आइडेंटिफिकेशन होती है जिसमें हाइट, ब्रेथ सब कुछ आता है, तो उसको क्या कहेंगे हम? फॉर्म। सी स्टूडेंट्स, जैसे हमने ये स्क्वायर की शेप ड्रॉ की है तो ये क्या हो गई? ओनली शेप। तो उसको अगर हम थ्री डी में कन्वर्ट करते हैं तो वो क्या हो जाएगी? उसकी फॉर्म, शेप, फॉर्म।
आफ्टर that है students, forms are of two types. Forms की जो है टू टाइप्स होते हैं। फर्स्ट है symmetrical form, where half portion of the form is just a mirror image of the other half. ये हो गई आपकी सिमेट्रिकल फॉर्म। उसके बाद asymmetrical form, where both halves of the form are different from each other. यहाँ पर फॉर्म के दोनों हिस्से जो हैं एक दूसरे से डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, मतलब अलग अलग होते हैं, उसको क्या कहा जाएगा? Asymmetrical form. Next, next video में स्टूडेंट्स हम आपको इफ़ेक्ट्स ऑफ फॉर्म के बारे में बताएंगे। तब तक स्टूडेंट्स आपने लाइन एंड फॉर्म इसको अच्छे से जो है रीड आउट करना है। तो स्टूडेंट्स अगर आपको इस चीज़ को लेकर कोई भी डाउट है तो आप लाइव क्लास में हमसे शेयर कर सकते हो। सो प्लीज़ आपने इसको अच्छे से रीड करना है। So thank.